तो यह देखें, वो कह रहा है, file uploaded, उसके बाद अगर आपने इस file को delete करना है, आप से गलत file upload हो गई है, तो आप यह जो red circle है, यह जो round है, इस पर click करके इसको delete कर सकते हैं, अगर आप इसको देखना चाहरे हैं, तो आप आई पर click करेंगे, तो यहाँ पर एक नई window open हो तो आप यह download का button click करेंगे, तो आपके पास PDF file download हो जाएगी, उसके बाद वो कह रहा है, कि जो आपने अफिडेविट upload करना है, वो upload करने, आप्लोड करने है, तो simply browse पर click करूँगा, और जो मेरा designation वाला अफिडेविट है, वो select कर लोंगा, simply उसके बाद दोबारा upload पर click हो चुक है, तो यह मेरी सारी detail complete हो चुक है, अब simply उपर जाके इसको मैं update कर दूँगा, यह मैंने नीचे सारी details लगा लिए, अब मेरे पास एक close का button आ रहा है, एक done का button आ रहा है, तो मैं done पे click करूँगा, तो जैसी मैंने done पे click किया, जो मेरे existing directors में director आ रहा था, वो चला गया, seized directors and officers में, और यह आगे आ रहा है, seized, अब इसकी जगह पे मैंने एक बंदे को replace भी करना है, director को, तो simply मैं click करूँगा, यह जो no natural persons appointed, इधर click करूँगा, plus पे यह रहा है, plus add natural person, तो simply इस पे click करूँगा, तो आगे कह रहा है कि add officer slash director और नीचे बता रहा है, please specify the designation, जिस ब add करना चाहरे है, उसकी designation क्या है, तो मैंने director को remove किया, तो मैं director की जगह, director यह add करना चाहरा हूँ, क्योंकि मारा पिछला director resign करके चला गया, तो director पे click करूँगा, यह देखें, यह आपके side पे boxes बने हुए, तो मैंने director वाले box पे click किया, आगे वो कह रहा है कि date, किस date को यह आ पीछे ले के जा सकते हैं, उसके बाद वो कह रहा है, please select the mode of induction, तो यह drop down पे click करूँगा, और यह appointed है, यहां तो elected आ रहा होगा, यह appointed होगा, elections मैं आपको बता देता हूँ, कि directors के election होते हैं every three years, लेकिन यह तो मारा एक बंदा छोड़ के जा रहा है, उसकी replacement में आ रहा है, तो यह appointed होगा, यह तब तक appointed होगा, जब तक तीन साल पूरे न हो जाएं, पिछले बंदे की term मिला के, उसके बाद वो कहरा, do you want to add a Pakistani citizen or a foreign national, तो पाकिस्तानी citizen है, आगे वो पूछ रहा है कि आप CNIC user हैं या नाइकोप user हैं, जिस बंदे को आप add करें as a director, तो CNIC, आप उसका CNIC जैसी नमबर add करेंगे, जैसी आपने add किया, यह search का button आ गया, तो search पर click करूँगा, तो जैसी मैंने search पर click किया, उस बंदे की सारी details आ गई, तो आपने कोशिश करनी है, जैसी जिस बंदे को आपने नया director add करना है, आपने उसका SCP leave पे sign up कर लेना है, जब आप उसका sign up कर ल कर लेना पहले, अगर sign up नहीं करेंगे, तो आपको सारी details manually add करनी पड़ेगी, तो आपने पहले sign up कर लेना है, जो नया बंदा director बंद है, तो सारी details आ रही होंगी, जब आपने sign up किया होगा, तो उसने सारी details आपकी fetch कर ले, name, email, आपका mobile number, personal information, personal information में आपका name, last name आ रहा है, occupation, जब आपने SECP LEAP में sign up किया होगा, तो जो जो details missing है वो आपने fill up करनी है, जैसे ये nationality इसके साथ star लगा हो है, nature of directorship के साथ star लगा हो है, residential address में सब के साथ star लगा हो है, postal code के लावा, तो ये सारी आपने जो missing details है, ये सारी fill up करनी है, तो nationality पे click करूँगा, तो इदर से पा मेरे पास appointed है, nature of directorship में मेरे पास appointed इस वज़ा चाहेगा, क्योंकि ये एक तो natural person है और दूसा है कि ये private company है, अगर ये listed entity होती तो उसके case में executive भी आ सकता था, non executive भी, independent भी आ सकता था, और nominated भी आ सकता था, nominated के बारे में मैंने आपको पहली बता दिया कि को corporate body या कोई creditor ही जो आप से उपर वाला जो है appointed उसको select कर लूँगा, उसके बार मेरे पास residential address है, तो ये सारी मैंने details add करनी है, country, province, district, city, तो country पे जाके पाकिस्टान select कर लूँगा, आप जैसे पी लिखेंगे तो आपके पास पाकिस्टान पे पहुंच जाएगा, इसके लावा ये आप आपके districts हैं, वो आजाएंगे, ये drop down के तरूँ आप search कर सकते हैं, मैं shortcut के तोर पे पहला alphabet लिखूंगा तो वो मेरे पास आजाएगा, तो उस district में जितनी भी तैसील होंगी, जितनी भी cities होंगी, वो सारी आजाएंगी, तो ये मैं अपनी city select कर लूँगा, और उसके बाद जो आपका complete address है, डिरेक्टर का, जो CNIC प्यारा होगा, वो आप mention कर देंगे, address के बाद वो NTN मांग रहा है, तो आप अगर NTN देना चाहें, तो आपका complete CNIC नंबर है, वो आप लिख सकते हैं, अगर आपका NTN बना होगा तो, details of appointment, nominating or pointing body, तो जो nominating body है, जैसे मैंने आपको प और appointing body में, suppose करने कोई company है, उस company के, आपकी company में shareholder है, तो उस company का detail आ जाएगी, कि वो company जै इस बन्दे को appoint कर रही है, या suppose करने government है, गुश बन्मेन के आपकी कमपनी में shareholder है, तो government किसी बन्दे को आपकी company में appoint कर देगी, तो जो appointing body है, उसका आपने नाम दिखना है, उस और जो एफिडेवट है फॉर्म नाइन का यह मैं आपको बता रहेता हूं एफिडेवट की जगह पर आपने लगाना है अपैंडेक्स टू फॉर्म नाइन अच्छा उसके बाद है जी कॉपी ओफ नोमिनेशन लेटर फॉर्म दी पांटिंग अथारिटी इनकेस दी परसन इस प्रवियंस ऑफ दी एक्ट तो वही अगर कोई एक्राइटर आपको नोमिनेट कर रहा है तो जनाब उसकी बोर्ड रेजलेशन आजएगी यहां कोई कंपनी है उस कंपनी के आपकी कंपनी में शेर होल्डिंग और वो कंपनी किसी बंदे को आपकी कंपनी में डिरेक्टर ब बेसिकली यह है जिए पेंडेक्स टू फार्म नाइं पहले फार्म 28 होता था कॉंसेंट टू एक्ट एस डिरेक्टर स्लैज चीफ एटिव लेकिन अभी उसको रिप्लेस कर दिया फार्म 9 के पेंडेक्स के साथ अभी यह फार्म 9 का पार्ट ही है अभी इसकी सेप्रेट फी नहीं होगी फार्म 9 का पेंडेक्सी बनेंगा यह इसमें कंपनी का नेम आ रहा होगा आइवी अंडर साइंड है कॉंसेंटिन टू एक्ट एज डिरेक्टर स्लैज चीफ एटिव दिव अबाव नेम्ट कंपनी परस्टर्ट सेक्शन 167 ऑफ दी कंपनी जैक्ट एक्ट एंड और जो भी बन्दा आ रहा है उसका नेम आ जाएगा डेजिनेशन आ जाएगा उसका अड्रेस आ जाएगा उसका सीनसी नंबर आ जाएगा और सिकनेचर आ जाएंगे यह appendix to form 9 जो है इसको भी आपने stamp paper पे लेना है अपने और इधर sign करवाने है जो आप जो नया बंदार जो नया डिरेक्टर आ रहा है और इसको भी आपने अटेस्ट और नोटराइज करवाना है अभी चलता हूँ आप इस form के उपर अपना जो appendix to form 9 है और जो CNIC का front and back है व इसको select कर लूँगा तो यह मेरा appendix आ गया और दोबार upload पर क्लिक करूँगा यह जी file uploaded और यह आई का बटन क्लिक करूँगा नहीं tab open हो जाएगी download पर क्लिक करूँगा download हो जाएगा और यह red पर क्लिक करूँगा तो delete हो जाएगा CNIC का front and back upload कर लेते हैं as it is browse पर क्लिक करूँगा यह दोनों files आगी upload पर क्लिक करूँगा तो यह रेखिए यह सारी files मेरी upload हो चुकी है उसके बार आपने क्या करना है validate user information information is valid kindly proceed with add and notify information valid हो चुकी है अब सबसे उपर जाएंगे और इसको add and notify कर देंगे तो सबसे उपर चलता और यह close का button है उसके बाद यह blue color का tab आ रहा है add and notify add and notify पर क्लिक करूँगा तो जैसी मैंने add and notify पर क्लिक किया यह देखें यह मेरे पास directors में नया director आ गया name आ जाएगा CNIC mobile number email आपका address आ जाएगा तो इस तरह से आप जो director है आप उसको add कर सकते हैं अगर तोड़ा सा में appointment आगी उसकी June 7 2024 और mode of appointed में appointed आ गया ऐसी मैं नीचे आ गया sees directors and offices तो जो मेरा director sees हो चुक है उसकी detail आगी सारी name आ गया mobile number email और आगे designation में डेरेक्टर date of decision में मेरी June 7 2024 तो June 7 2024 को एक आ रहा है और एक जा रहा है और mode of decision में resign कर गया है उपर mode of appointment है और नीचे mode of decision है तो एक director गया और उसकी जगा मेरा नया director आ गया अभी मैंने add करना है auditor को तो मैं आपको बताता हूँ कि auditor को आपने कैसे add करना है तो उपर आ जाओंगा तो यह आ रहा है no new auditor slash legal advisor firms appointed please add a new body corporate by clicking the button below तो अगर आपने auditor appoint करना है तो आपने add body corporate पे click कर देना है यह जो plus का बटन बना है तो इस पर click करूंगा आगे वो कह रहा है add body corporate officer आगे वो कह रहा है please specify the designation of officer तो मैं auditor को पाइंट कर रहा हूं तो इधर auditor पे click कर दूँगा यह auditor के साथ यह देखे round circle बना हुए तो यह auditor आ गया आगे वो कह रहा है please enter corporate unique identification slash registration number to add body corporate अगर तो आपका auditor कोई company है तो आपने उसका ने लिखा होगा simply आपने search पे click कर देना तो जैसी आप search पे click करेंगे तो यह सारे information आजाएगी आगे आपने company जो है जो आपकी firm है उसका name आजाएगा तो आपने पूरा जो भी firm का नाम होगा suppose ABC and co chartered accountants वो आपने पूरा नाम लिखते हैं name of registering body यह आप छोड़ दें यह देखिए compulsion नहीं है इसके साथ star नहीं लगावा उसके बार registered office address जिस जगह पे आपकी firm का address है जो आपका auditor है उसका address हो आजाएगा country में वैसी drop down पे click करेंगे और पी लिख दें यह यह जो आपके पास cursor है इस पे click करके below above जा सकते हैं तो इदर से पाकस्तान स्लेट कर लूँगा परविंस drop down पे जाके परविंस मेरा पंजाब है जो district होगा आपकी firm का वो आ जाएगा जो city होगी वो आ जाएगी अब यह देखें लहोर में लहोर district में different cities है different towns बने हुए जैसे रावी टाउन है, कंटोर्नमेंड है, निस्टर टाउन है, दाता गंजबर्ग, शिकबाल टाउन, तो जो भी आपका टाउन होगा वो select कर लेंगे, तो मेरे case में है गुलबर्ग टाउन, तो मैं गुलबर्ग टाउन select कर लूँगा, उसके बाद address line में जो आपकी जो आपका auditor है, जो उसका complete address आ रहा होगा office का, वो आप add कर देंगे, तो मेरे auditor का name आ गया, उसका registered office address की पूरी detail आ गई, अब मैं नीचे चलता हूँ, further information add करने के लिए, अभी date of appointment, किस date को आप add करना चाहरे है, suppose मैं साज जून को यह add कर रहा हूँ, तो यह जो calendar है, और इदर से साज जून सेट कर लूँगा, आगे बर पूछ रहा है, is the appointment of auditor due to removal of auditor during tenure, क्या यह auditor की appointment, जो है, किसी existing auditor के जाने की विज़ा से आ रही है, तो no जी, मैं first time appointment कर रहा हूँ, उसके बाद attachments में आ रहा है, consent of auditor, याद रखें कि जब भी आप किसी auditor को appointment करेंगे, तो auditor एक consent देगा, उस consent को आपने attach करने है, वो consent auditor आपने letterhead पर देगा, और उसमें mention होगा, कि मैं जो है, इस company का auditor हूँ, इस साल के लिए, तो मैं आपको consent दिखा रहेता हूँ, तो basically यह एक auditor consent का format है, letterhead पर auditor का name आ रहा होगा, और नीचे address आ रहा होगा, लेकिन मैंने remove कर दी है, privacy reasons के data आ रही होगी और name आ रहा होगा, to the board of directors, ABC private limited consent to act as auditors under section 246, subsection 9 of the companies act, dear sir, I, ABC and co chartered contents to hereby give our consent to act as statutory auditors of ABC private limited in persons of section 246, subsection 9 of the companies act for the year ended June 3024, तो यह auditor अपनी consent दे रहा है, कि जो मैं हूँ, as a auditor, मैं अपनी consent देता हूँ, कि मैं जो है, इस company का auditor हूँगा, इस year के लिए, 2024 के लिए, तो मैं इस consent को attach कर दूँगा, जब आप auditor से कहेंगे, तो आपको वो consent देगा, और आपने याद रखना है कि SECP में, जिस company का capital है, जो authorized capital है, वो 1 million तक है, उसके लिए auditor क की requirement नहीं है, और जिस company का, जो authorized capital है, वो 1 million से ज्यादा है, उसने auditor रो point करना है, तो अगर आपको auditor रो point करना हो, तो आप मेरे से contact कर सकते है, मैं आपको consent ले दूँगा auditor से, तो simply वापिस जाँगा, अपने SECP के form पे, और जो मेरी consent है, उसको मैं attach कर दूँगा, browse कर के, तो आ और जो मेरी consent है, उसको simply upload कर दूँगा, तो यह देखें, file uploaded, और यह आई का button आ गया, download का आ गया, delete का आ गया, तो यह सारी details मेरी add हो चुकी है, अब simply उपर जाँगा और इसको add कर दूँगा, यह देखें, यह sidebar आ रही है, इसको मैं उपर लेके जाँगा और इसको add कर तो जैसे मैंने उसको add किया, तो यह देखें, पहले directors आ रहा है, उसके बाद आ रहा है आपका, body corporate officers, तो नीचे चलता हूँ, तो यह देखें, auditor slash legal advisor firms, तो जो मेरा auditor Fs की detail आ गई, सारी appointment date आ गई, उसका address आ गया, तो इस तरह जो आप अपना auditor है, आप उसको add कर सकते हैं, देख रहा है, appointment of legal advisors act 1974, जो legal advisor की appointment है, वो इस act के तहती है, तो मैं आपको वो act दिखा रहता हूँ, और किन कंपनी के लिए compulsory है कि उन्होंने legal advisor appointment करना है, मैं वो भी आपको दिखा रहता हूँ, तो चलिए, act पे चलते हैं, तो यह मेरे पास आ जाएगा, appointment of legal advisors act 1974, तो जो important definitions है वो देख लेते हैं, इसमें company, आ रहा है, company means a company formed and registered under the company's ordinance 1984, तो आपने याद रखना है कि company's ordinance 1984, अपसलीट हो चुका है 2017 में, अभी company's act 2017 कहलाएगा, तो यह same ही purpose है इसका, having paid up capital of more than 7.5 million rupees, रहा कंपनी लिम्टेट बाइ गरंटी आर रहा हैं असूसेशन रिशिस्टर अंडर section 42 of the state ordinance, तो ऐसी companies जिनका paid up capital है, चत्रलाग से जाद है, उनके लिए compulsory है कि उन्होंने legal advisor appoint करना ही करना है, चाहे उनका कोई legal issue आए ना आए, उन्होंने legal advisor appoint करना ही करना है, उसके लावा ऐसी companies जो limited by guarantees है, कुछ companies का capital नहीं होता है, वो limited by guarantee होती है, तो उनके case में भी compulsory है, और जो non-profit organizations है, आपकी जो NGOs हैं, वो SECP में registered होती है under section 42, तो NPO के लिए भी compulsory है कि उन्होंने legal advisor appoint करना ही करना है, आगे retainer पे चलते हैं, retainer से मुराद उसकी fee कितनी होगी, every legal advisor appointed by a company shall be paid a retainer which shall not be less than 5000 रुपीज पर mensum, और such higher amount as may be notified by the federal government in the official wizard, जो आपने legal advisor appoint करना है, जनाब आपने उसको 5000 पिया पर मंच है, उसकी retainer शीप fee देनी है, यानि कि उसकी fee समझ लें, उसकी sell ही समझ लें, वो 5000 से कम नहीं होगी, आगे है जी, who may not be appointed legal advisor, कौन है, जो legal advisor appoint नहीं हो सकता, a company shall not appoint an advocate or registered firm to be its legal advisor, if upon such appointment, the number of companies of which such advocate or firm is, a legal advisor will exceed, the case of the advocate 3, are in case of a firm, the product of 3, and the total number of partners of the firm, अगर कोई advocate 3 companies में पहले ही legal advisor है, तो वो further companies में legal advisor appoint नहीं हो सकता, और firm का भी वही case है, कि अगर firm में partners है, तो हर partner जो है, वो 3 से ज्यादा companies का legal advisor appoint नहीं हो सकता, तो ये बात आपने याद रखनी है, जिस भी आप advocate को, जिस भी lawyer को आप appoint करे हैं, वो पहले से 3 companies में legal advisor appoint नहीं हो, वरना आपके लिए issues हो सकते हैं, उसके बाद जो legal advisor की पार्मेंट है, उसके कुछ rules है, मतलब कि अगर आपने किसी को legal advisor appoint करना है, तो आपने कौन कौन सी चीज़ें साहत में डहज करनी है, तो वो मैं आपको दिखा रहता हूँ, अभी हम आपने submit करने है forms, at the time of appointment of legal advisor, तो आपके वो appointment of legal advisors, जो आपके rules हैं, उसमें given है, यह मैं आपको दिखा दूँ, appointment of legal advisors rules 1975, तो यह इसमें given है, तो मैं आपको दिखा रहता हूँ, schedule 1 है जी, register of legal advisor, name of legal advisor, if the legal advisor is a firm, name of the firm should be given, तो legal advisor का name आजाएगा, अगर legal advisor firm है, तो firm का पुरा नेम आजाएगा, जो भी है जैसे, ABC, solicitors, यह जो भी आपकी firm का नेम है, laws की firm जैसे ही होती है, solicitors, law chambers, यह whatsoever, जो भी नाम है, number of partners in case of a firm, firm के case में कितने partner हैं, एक law firm में तो, 10, 20, 50, जितने ही partners हैं, सब का number आजाएगा, कि suppose इस firm में 10 partner है, remuneration, तो 5000 कम से कम remuneration है per month, address आजाएगा, date of appointment किस date को point करे हैं, तो हमारे case में तो वही 7 June, date of termination of appointment, तो इदर कुछ भी नहीं आएगा, schedule 2 में वो certificate देगा, कि वो 3 से ज्यादा firm में जो है, वो legal advisor नहीं है, अगर वो individual है, किसी firm में नहीं है, तो उसका नहीं में आजाएगा, वी में firm का नाम आजाएगा, certified date during the year, 1224 सल रहा है, I were not engaged as legal advisor in more than 3 companies, the particulars of the companies in which I were the legal advisor during the year are as follows, तो जिन companies में वो legal advisor है, उसकी वो details बता देगा, और अगर वो नहीं है, तो वो वैसी चोड़ देगा, इस particulars की detail ही नहीं आएगी, इसको लेने की आपको जुखती नहीं पड़ेगी, अगर वो बाकी companies में legal advisor ही नहीं है, तो name of the company आजाएगा, signature आजाएगा, address आजाएगा, और name आजाएगा, तो इनको fulfill कैसे करना है, वो भी मैं आपको दिखा रहता हूँ.